विद्यार्थियों, प्राचीन भारतीय इतिहास की डिजिटल कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ वैदिक सभ्यता के बारे में और वैदिक सभ्यता जो कि हमारे प्रथम इकाई में शामिल है, उसमें वैदिक काल में राजनीतिक स्थिति क्या थी, आर्थिक स्थिति क्या थी, सामाजिक स्थिति क्या थी और वैदिक आर्यों की राजनीतिक जो धार्मिक स्थिति है वो किस प्रकार की थी, उसकी चर्चा हम करेंगे। और सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी वैदिक काल में राजनीतिक स्थिति के बारे में। डॉक्टर आबिद हुसैन का कहना है कि सिंधु घाटी की संपन्न सभ्यता के बाद जो सभ्यता भारत में अभ्युदित और समृद्ध हुई, वह उससे बहुत ही भिन्न रही। इस नई वैदिक संस्कृति के मूल संस्थापक और प्रसारक आर्य थे। विद्यार्थियों, सिंधु घाटी की सभ्यता के विनाश के बाद भारत भूमि पर एक नई सभ्यता का उदय हुआ, जिसे इतिहासकारों ने ऋग्वैदिक सभ्यता की संज्ञा दी है, यानी ऋग्वैदिक सभ्यता का नाम दिया है। यह भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति का ऊषा काल था, जब भारतीय संस्कृति की कई महत्वपूर्ण संस्थाओं का जन्म हुआ। उल्लेखनीय है कि जहाँ सिंधु सभ्यता की समस्त सामग्री खुदाई से प्राप्त हुई, वहीं इस सभ्यता की समस्त सामग्री लिखित है। सिंधु सभ्यता के निर्माता द्रविड़ माने जाते हैं, पर वैदिक सभ्यता के निर्माता निर्विवाद रूप से आर्य थे। वैदिक सभ्यता के बारे में जानकारी हमें वेदों व वैदिक साहित्य से मिलती है। वेदों की संख्या विद्यार्थी आप जानते होंगे चार है, जिनमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद शामिल हैं। ऋग्वेद इनमें सबसे प्राचीनतम है और अथर्ववेद की रचना सबसे बाद में की गई। जिस युग में ऋग्वेद की रचना की गई उसे ऋग्वैदिक काल अथवा पूर्व वैदिक काल कहते हैं। बाकी या शेष तीनों वेदों की रचना काल को उत्तर वैदिक युग कहते हैं। प्रथम वेद और बाकी के तीनों वेदों वेदों की रचना काल में विद्यार्थियों काफ़ी अंतराल है, इसलिए उनकी सभ्यता और संस्कृति में भी काफ़ी परिवर्तन आया है। इसलिए हम वैदिक संस्कृति को दो भागों में बांटकर पढ़ते हैं, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। तो पहले हम ऋग्वैदिक काल की सभ्यता के बारे में जानेंगे। तो जैसा कि हमने कहा कि आर्यों का जो प्राचीनतम ग्रंथ है वह ऋग्वेद है। इसमें कुल 1028 सूक्त हैं। ये संहिता 10 मंडलों में विभक्त है। ऋग्वेद से आर्यों की तत्कालीन राजनीतिक एवं आर्थिक व्यवस्थाओं पर व्यापक प्रकाश पड़ता है। अब हम बात करेंगे कि ऋग्वैदिक काल में राजनीतिक संगठन क्या था। तो ऋग्वैदिक काल में शासन व्यवस्था का जो स्वरूप है वह राजतंत्रात्मक था। विद्यार्थियों, हम जानते हैं कि राज शासन व्यवस्था अनेक प्रकार की होती है, जिसमें मुख्य रूप से राजतंत्रात्मक और लोकतंत्रात्मक प्रणालियाँ प्रचलित रही हैं। तो ऋग्वैदिक काल में जो आर्यों की शासन व्यवस्था थी वो राजतंत्रात्मक थी। वैदिक वैदिक लोग जो हैं वो गणों में एकत्रित होकर रहते थे और उनका मुखिया गणपति हुआ करता था।
इतिहासकार एच आर घोषाल का मानना है कि प्रारंभ में उत्तरापथ में अनेक गणराज्य ऋग्वेद के प्रारंभिक काल में उत्तरी भारत में अनेक छोटे छोटे राज्य थे। इन राज्यों में फूट एवं वैमनस्य की भावना नहीं थी। युद्ध के समय वे परस्पर मिल जाते थे। इसीलिए डॉक्टर राधा कुमुद मुखर्जी ने लिखा है कि ऋग्वेद कालीन भारत में राजनीतिक एकता का पूरे वेग से विकास हो रहा था। अब विद्यार्थियों हम बात करेंगे राजनीतिक विभाजन के बारे में, यानी जो तत्कालीन राज व्यवस्था है वो किन भागों में विभाजित थी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कुटुंब यानी परिवार की, फैमिली की। ऋग्वैदिक काल में आर्यों की राजनीतिक संगठन की मूल इकाई गृह अथवा कुटुंब थी। परिवार पितृसत्तात्मक था। कुटुंब में संयुक्त परिवार की प्रथा थी तथा परिवार का सबसे अधिक आयु वाला पुरुष सदस्य कुटुंब का प्रधान होता था। कुल के नेता को कुलप कहा जाता था। क्या कहा जाता था? कुलप। आपसे पूछा जा सकता है एक नंबर के सवाल में या ऑब्जेक्टिव में, कंपटीशन में कि कुल के नेता को क्या कहा जाता था या ऋग्वैदिक काल में परिवार की पहली इकाई या मूल इकाई क्या थी, तो आपका जवाब होगा कुटुंब। अब हम आते हैं ग्राम यानी विलेज। ग्राम शब्द का मौलिक अर्थ था समूह। अनेक परिवारों को मिलाकर क्या बनता था? गांव। गांव का मुखिया या ग्राम का मुखिया होता था ग्रामणी कहलाता था वह। ग्रामणी का पद बहुत महत्वपूर्ण होता था क्योंकि वह गांव का एकमात्र प्रशासनिक अधिकारी होता था। यानी गांव में जो समस्याएं हैं, जो व्यवस्था करनी है, उसकी सारी जिम्मेदारी किसके ऊपर होती थी विद्यार्थियों? ग्रामणी के ऊपर। और ग्रामणी जो है राजा और आम जो जनता थी, प्रजा थी, उनके बीच का मध्यस्थ होता था, इसलिए उसका पद ऋग्वैदिक काल में बहुत महत्वपूर्ण होता था। उसके बाद में आता है विष। विष यानी जो आधुनिक हमारे जिले हैं उनके समान एक एक जो है खंड था। ग्रामों के समूह को विष कहते थे और विष का मुखिया विषपति कहलाता था। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं जन की ओर। विषों के जो समूह है उनको जन कहा जाता था और जन का मुखिया होता था राजा या गोप। ऋग्वैदिक आर्य विभिन्न जनों में विभक्त थे और प्रत्येक जन एक पृथक राजनीतिक समूह प्रतीत होता है। ऋग्वेद में विद्यार्थियों प्रसिद्ध पंचजन का उल्लेख किया गया है। ये पंचजन विशेषकर बलवान यानी शक्तिशाली और महत्वपूर्ण थे। ये पंचजन जो है उसमें पांच जन शामिल थे। उनमें प्रमुख जो नाम है पांचों के वो है पुरु, तुर्वशश, यदु, अनु और द्रयु। आपसे पूछा जा सकता है कि पंचजन में कौन-कौन से जन शामिल थे, उनके नाम लिखिए। तो आपको ये पांचों नाम बताने होंगे। एक बार मैं पुनः दोहराती हूँ, पुरु, तुर्वशश, यदु, अनु और द्रयु। प्राय राजा ही जन का प्रधान अर्थात गोप होता था। गोप का तत्कालीन प्रशासनिक व्यवस्था में अत्यधिक महत्वपूर्ण पद होता था।
इसके बाद जन से मिलकर बनता था राष्ट्र। राष्ट्र जन से बड़ी इकाई कहलाती थी। देश अथवा राज्य को राष्ट्र कहते थे। इससे संगात्मक सरकार होने का अनुमान किया जाता है। इसके बाद जो राजनीतिक संगठन है, विभाजन है, उसकी चर्चा के बाद हम आगे बढ़ते हैं कि ऋग्वैदिक काल में शासन प्रणाली किस प्रकार की थी या शासन व्यवस्था का स्वरूप क्या था। इतिहासकार वी एम आप्टे के अनुसार ऋग्वैदिक काल में शासन व्यवस्था प्रमुखतया राजतंत्रात्मक थी, जिसका अध्यक्ष राजा होता था। यानी राजा जो है वो शासन को चलाता था और राष्ट्र के स्वामी को भी राजा ही कहा जाता था। अब विद्यार्थियों हम चर्चा करेंगे कि जो राजा है उसके अधिकार क्या है और उसके कर्तव्य क्या है। तो राज्य का प्रमुख अधिकारी राजा होता था। प्रारंभिक वैदिक ग्रंथों के अनुसार राजा को शुरुआत में लोगों के द्वारा चुना जाता था। राजा का पद जो है पैतृक नहीं होता था। ऋग्वेद और अथर्ववेद में राजाओं के निर्वाचन के बारे में ऋचाएँ दी गई हैं। ऋग्वेद में राजा शब्द का प्रयोग बार बार किया गया है। राजा के अधिकार और कर्तव्यों की जब हम बात करते हैं तो राजा का पद अत्यंत महत्वाकांक्षी वैभवशाली माना जाता था। राजा ही शासन व्यवस्था का प्रमुख स्तंभ होता था। वैदिक राजा मुख्यतः सैनिक नेता होता था और जिसके राजा बने रहने के लिए ये जरूरी होता था कि वे युद्ध में कुशल हो और जनता की सुरक्षा के लिए या जन की सुरक्षा के लिए साहसी भी हो। इस प्रकार ये प्रतीत होता है विद्यार्थियों कि राजा का सबसे पवित्र और सम्मान्य कार्य था शत्रुओं से प्रजा की रक्षा करना। राजा जनता के जीवन और संपत्ति की रक्षा करता और शत्रुओं से युद्ध करता था। प्रजा से उसे कोई कर नहीं मिलता था नियमित रूप से, बल्कि प्रजा जो है उसे वस्तुओं के रूप में स्वेच्छा से उपहार देती थी। किसी नियमित कर की वह मांग नहीं कर सकता था, जैसा आगे चलकर हुआ। उसे भूमि पर अधिकार भी प्राप्त नहीं था। प्रोफेसर यू एन घोषाल कहते हैं कि प्रजा राजा की आज्ञा का पालन करती थी और उसे उपहार देती थी, जिसे बलि कहते थे। बलि एक किसी और रूप में भी आप जानते होंगे, लेकिन यहाँ पर बलि कर को कहा जा रहा है। कुछ भाग अथवा कुछ पशु, यानी गाँव वाले जो है अपनी उपज का कुछ हिस्सा और कुछ पशु राजा को बलि के रूप में देते थे। सेना का नेतृत्व करना राजा का धर्म था। शांति के समय वह लोक कल्याण के लिए कार्य करता था, यानी हमेशा युद्ध तो नहीं हो सकता विद्यार्थियों। तो जब शांति होती थी उस समय वह जनता के कल्याण की योजनाएँ बनाता था, उनको लागू करता था। युद्ध में विजय इंद्र की कृपा का फल माना जाता था। इंद्र विद्यार्थियों ऋग्वैदिक काल का सबसे प्रमुख देवता था और युद्ध में जो विजय के लिए इंद्र की प्रार्थनाएँ की जाती थी, अतः राजा को भी इंद्र की उपाधि से विभूषित किया जाता था। राजा न्यायाधीश के पद से न्याय करता था। राजा का ये कर्तव्य था कि वह प्रजा पर कृपा रखे। राजा अपने भव्य महल में शान और सुख शांति से रहता था। उसका समाज में बहुत आदर सम्मान होता था। उसकी आज्ञा सर्वमान्य थी और जो लोग राजा की आज्ञा को नहीं मानते थे, उनके खिलाफ बल प्रयोग किया जाता था। आगे चलकर ये हुआ कि राजा के अंदर यानी राजत्व में देवी गुण होने का विचार उभरने लगा। राजा को विद्यार्थियों अब जो है ईश्वरीय गुण प्रदान कर दिए गए और उसके लिए विशेष यज्ञ किए जाने लगे और ये कार्य पुरोहित करवाते थे। राजा का पद साधारणतः पैतृक होता था। ज़रूरी नहीं है कि राजा का पैतृक हो, लेकिन आमतौर पर यह होता था कि राजा का उत्तराधिकारी यानी पुत्र ही राजा बनता था, परंतु कभी-कभी उसका चुनाव भी होता था। राजा के ऊपर जनता का अंकुश भी रहता था। आवश्यकता पड़ने पर जनता राजा को अपदस्थ कर सकती थी, यानी पद से हटा सकती थी। राजा अभिषेक के समय राजा को प्रतिज्ञा लेनी पड़ती थी कि वह प्रजा की रक्षा करेगा। वह कहता था कि यदि वह प्रजा की यदि मैं जनता के हितों के विरुद्ध कार्य करूँ तो मेरा और मेरे वंश का नाश हो जाए। इस प्रकार विद्यार्थियों, राजा का आदर्श बहुत ऊँचा था और उससे ये आशा की जाती थी कि वह दयावान और शूरवीर होगा और जनता की नैतिक तथा भौतिक उन्नति के लिए भरसक प्रयास करता रहेगा। राजा के जो कर्तव्य हैं वो तीन प्रकार के थे। पहला सैनिक, यानी वो सैनिक कार्य करता था, युद्ध में सेना का नेतृत्व करता था। और दूसरा जो कार्य था वह शासन संबंधी कार्य यानी प्रशासनिक कार्य, और तीसरा कार्य था न्याय संबंधी कार्य यानी जनता को न्याय प्रदान करना। तो विद्यार्थियों, ये जो है ऋग्वैदिक काल में राज्य का विभाजन किस प्रकार का था और ये जो राजा के कर्तव्य और अधिकार क्या है, इसकी बातें हमने की। इसके बाद जो है राज्य का मंत्रिमंडल क्या था। राज्य में राजा को राजकीय कार्यों को संचालित करने के लिए मंत्रियों की, पदाधिकारियों की जरूरत होती है। तो ऋग्वैदिक काल की शुरुआती दौर में संभवतः मंत्रिमंडल की व्यवस्था नहीं थी, क्योंकि ऋग्वेद व अथर्ववेद में मंत्रियों का उल्लेख हमें नहीं मिलता है, ऐसा डॉक्टर अल्टेकर का कहना है। और ऋग्वैदिक राज्य क्योंकि बहुत छोटे-छोटे थे, अतः प्रशासनिक कार्यों के लिए कुछ ही अधिकारी होते थे और ऋग्वेद में राजा के अधीन तीन अधिकारी बताए गए हैं जो उसको शासन संचालित करने में मदद यानी सहायता करते थे। इसमें सबसे प्रमुख नाम है पुरोहित का। वह राजा का प्रधान सहायक होता था जो राजा के साथ रहता था और बड़ा प्रभावशाली था। उसे पुरोधा भी कहते थे। पुरोहित शांति और युद्ध दोनों स्थितियों में राजा का मित्र, पथ प्रदर्शक, दार्शनिक और सहायक होता था। वशिष्ठ और विश्वामित्र जैसे पुरोहित हर बात में राजा को परामर्श यानी सलाह देते थे। वह शासनकाल में राजा की सुख समृद्धि के लिए यज्ञ करता था। वह युद्ध भूमि में राजा के साथ जाता था और उसकी रक्षा व विजय के लिए प्रार्थना करता था।
वह युद्ध क्षेत्र में अपने सैनिकों का उत्साह बढ़ाता था। इस प्रकार पुरोहित का पद अत्यंत महत्वपूर्ण व उत्तरदायित्वपूर्ण था। डॉक्टर कीथ का कहना है कि वैदिक पुरोहित उन ब्राह्मण राजनीतिज्ञों का अग्रगामी था, जिन्होंने समय समय पर भारत में विभिन्न अवसरों पर शासन संचालन में आश्चर्यजनक कार्यकुशलता दिखाई। वास्तव में ऋग्वैदिक पुरोहित से ही कालांतर में राजमंत्री के पद का विकास हुआ। विद्यार्थियों, इसके अलावा दो जो अधिक पदाधिकारी थे उसमें एक था सेनानी, जिसका प्रमुख कार्य सेना का नेतृत्व और जो है शत्रुओं के खिलाफ युद्ध करना था। सेनानी का पद भी महत्वपूर्ण था। वह सेना अध्यक्ष होता था। वह आक्रमण और विजय की योजनाएँ बनाता था तथा सेना का संगठन करता था। वह सैनिक कार्यों में राजा की सहायता भी करता था। और एक अन्य जो प्रमुख अधिकारी है वह है ग्रामणी। ग्रामणी जो है गांव का मुखिया होता था। गांव की शासन व्यवस्था हेतु ग्रामणी नियुक्त किया जाता था। वह गांव में शांति और सुव्यवस्था बनाए रखता था और जनता की समस्या से राजा को अवगत कराता था। ग्रामणी संभवतः गांव की जनता और उनके हितों का प्रतिनिधि था। इसके अलावा विद्यार्थियों कुछ अन्य पदाधिकारी भी थे जो राज्य संचालन में मदद करते थे। इनके नाम मैं आपको बताऊंगी। पूरब यानी दुर्गपति, स्पर्श यानी गुप्तचर, दूत, समाचार वाहक आदि, जो अपने कार्यों में काफ़ी कुशल, बुद्धिमान और सच्चे होते थे। पूरब दुर्गपति होता था, इसका कार्य शत्रुओं से दुर्गों की रक्षा करना होता था। स्पर्श गुप्तचर होता था, ये जनता की गतिविधियों पर दृष्टि रखते थे और राजा को प्रत्येक महत्वपूर्ण बात से अवगत कराते थे। दूत के कार्य राजनीतिक थे, वह संधि या युद्ध का प्रस्ताव लेकर अन्य राज्यों में जाते थे। तो विद्यार्थियों, राजनीतिक संगठन और राजा और उसकी मंत्री परिषद की हमने चर्चा की और इसके द्वितीय भाग में आपको बताऊंगी कि सभा और समिति और क्या थी और उनके प्रमुख कार्य क्या थे। धन्यवाद।